गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों का मुझे मैसेज आया था कि अ, सर आंसर राइटिंग कैसे स्टार्ट करें। और मुझे पता है कि अगर आप बिगनर्स हो या फिर आप कुछ टाइम से तैयारी भी कर रहे हो तो स्टार्टिंग में काफ़ी प्रॉब्लम होती है आंसर राइटिंग करने में, क्योंकि जो आपकी आंसर राइटिंग UPSC की खासकर है वो आपके स्कूल कॉलेजेस की नहीं होती है कि आप कुछ भी लिख दोगे और आपको मार्क्स मिल जाएगा। एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है, एक प्रॉपर वे ऑफ थिंकिंग होती है आंसर बनाने की UPSC में। सो, मैं इस वीडियो में यही बात करूँगा कि मैं आंसर कैसे लिखता था। और जैसा आप ये देख सकते हैं मेरे विजन की कॉपी है, मैं अपने विजन की कॉपी के माध्यम से ही जो मैंने आंसर लिखे थे वहाँ पे उसी को रेफरेंस लेते हुए मैं आपको बताऊँगा कि आप एक अच्छा आंसर कैसे लिख सकते हो। और आंसर में क्या होता है, कोई भी UPSC का आंसर जो होता है आप देखोगे तो एक स्टेटमेंट ही होता है, बट उस स्टेटमेंट में बहुत चीज़ छुपी हुई होती हैं जो आपको पहचाननी होती हैं। क्वेश्चंस को कई पार्ट में ब्रेक करना होता है और हर पार्ट को आंसर करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। अगर आप किसी भी आंसर का पार्ट नहीं करोगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलता है, क्योंकि UPSC में हर पार्ट का मार्किंग होती है। And same goes for UPPCS। तो आप चाहे UPSC दे रहे हो या फिर UPPCS दे रहे हो, दोनों में जो मेंस का सिलेबस है ऑलमोस्ट सेम है, बल्कि आप UPPCS देखोगे तो थोड़ा ज़्यादा ही है, क्योंकि उसमें आपको यूपी का अलग से पढ़ना होता है। तो इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी अपने आंसर को थोड़ा अच्छा से आर्टिकुलेट करने की। आप ये देख सकते हैं मेरे विजन की कॉपी है और मुझे इसमें 118.5 मिला था। अगर आपने विजन का आंसर कभी लिखा होगा और आपको मार्क्स मिला होगा तो आपको पता होगा कि काफ़ी अच्छा मार्क्स है ये। और मैं कोशिश करूँगा कि आपको दो तरीके से बता पाऊँ, एक अच्छा आंसर कैसे लिखा जाता है, उसके क्या-क्या एलिमेंट होते हैं, क्वेश्चन को कैसे तोड़ा जाता है, क्वेश्चन को कैसे डिसाइफर किया जाता है। इसका एग्जाम्पल लेके जैसा आप यह देख सकते हैं, मुझे यहाँ 10 में से 6 मिला था और 6.5 मिला था क्वेश्चन नंबर 2 में। तो ये काफ़ी अच्छे मार्क्स थे मेरे। तो मैं इनको एग्जाम्पल लेके आपको बताऊंगा कि मैंने इसको कैसे लिखा था। साथ ही क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, इसमें मुझे 4.5 मिला था, तो ये बाकियों से कुछ कम है। तो मैं यहाँ बताऊँगा कि मैंने यहाँ क्या गलती की थी जो मुझे 4.5 मिला था। इससे आपको एक बेसिक आइडिया हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक सजेशन लेना चाहता हूँ। आप जैसा देख सकते होंगे ये UPSC का सिलेबस है और खासकर UPPCS का भी है, सेम ही सिलेबस है दोनों का, अलग नहीं है। तो ये GS1 का सिलेबस है, इसी तरह GS2, GS3, GS4 सबके सिलेबस अलग अलग हैं। तो इसमें आप देखोगे जैसे आपका सिलेबस का एक सिंगल पॉइंट है, ये आपका एक पॉइंट लिख दिया है, बट बहुत लोग को नहीं पता होता कि किस पर्टिकुलर हेड के अंदर क्या-क्या पढ़ना है। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये देखिए, यहाँ पे आपका है रीजनलिज्म, तो सिंपली लिख दिया यहाँ पे social empowerment, communalism, regionalism, secularism. But regionalism में क्या पढ़ना है, कैसे क्वेश्चन आएंगे, जब आप नोट्स बनाएंगे तो क्या-क्या पॉइंट आपको इनकॉर्पोरेट करना है, ये बहुत लोग को नहीं पता होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप रीजनलिज्म का नोट्स बनाओगे तो उसमें आपको रीजन का कॉन्सेप्ट लिखना पड़ेगा, आपको डिफरेंट फॉर्म ऑफ रीजनलिज्म लिखना पड़ेगा, आपको इंडिया में जो रीजनलिज्म है कुछ एग्जाम्पल लिखने पड़ेंगे, क्या-क्या कॉजेज है उसको लिखने पड़ेंगे, सन ऑफ सॉइल थियरी आपको लिखना पड़ेगा, रीजनलिज्म के क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, क्या-क्या इंप्लीकेशंस हो सकते हैं उसको लिखना पड़ेगा। साथ ही आपको रीजनल पार्टीज के बारे में भी लिखना पड़ेगा। इस तरह करके अगर आप रीजनलिज्म के बारे में होलिस्टिक नोट्स बनाओगे तो रीजनलिज्म का कोई भी क्वेश्चन आएगा, कहीं से भी आएगा, आप आराम से उसको टैकल कर लोगे। तो ये जो डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं वो बहुत लोग को नहीं पता होते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं अलग-अलग पेपर का G S one, G S two, G S three, G S four सारे पेपर के जो टॉपिक्स हैं उसी को इस तरह डिटेल वे में भी आपको बताऊं कि किस टॉपिक के हेड के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। अगर आप ये चाहते हैं मैं इसका वीडियो लाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। देखिए, ज़्यादा रिप्लाई आएगा और ज़्यादा लोग की डिमांड होगी तभी मैं वीडियो लाऊंगा, क्योंकि काफ़ी टीडियस प्रोसेस है ये हर चीज़ को डिवाइड करना। तो अगर आपका बहुत ज़्यादा डिमांड होगा तो मैं इस पर वीडियो ज़रूर लाऊंगा। तो चलिए हम वापस आते हैं। मैं इसको मैं Telegram CHANNEL पर डाल दूंगा, आप वहाँ से जाके इसको देख सकते हो। ये आपका पहला क्वेश्चन है। आपका पहला क्वेश्चन है कि tribal art in India generally reflect the creative energy found in rural areas that act as a undercurrent to the craftsmanship. Explain with reference to the Warli and Gond painting. अगर आप इस क्वेश्चन को देखोगे तो सिंपली एक स्टेटमेंट है, बट इस स्टेटमेंट में बहुत चीज़ें छुपी हुई हैं जिसको आपको डिसाइफर करना है और उसको अपने आंसर में इनकॉर्पोरेट करना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो सबसे पहला क्या है point, tribal art in India generally reflect creative energy found in rural areas. तो पहला आपका कीवर्ड क्या हो गया, ट्राइबल आर्ट इन इंडिया, ठीक है, ये आपका पहला कीवर्ड है। दूसरा कीवर्ड आपका है रिफ्लेक्ट द क्रिएटिव एनर्जीज, ये तो आपका दूसरा कीवर्ड है। आपको इंडिया में जो ट्राइबल आर्ट है उसका कुछ ब्रीफ अकाउंट देना होगा, आपको ये बताना होगा कि कैसे वो क्रिएटिव एनर्जी को रिफ्लेक्ट करता है। साथ ही आपको ये बताना होगा कि वो कैसे as a under current act करता है टू द क्राफ्टमैनशिप। ये सब चीज़ आपको with reference to Warli and Gond painting बताना है, ठीक है। तो ये आपका तरीका हो गया क्वेश्चन को तोड़ने का। आपको क्या-क्या चीज़ें बतानी है, तो फर्स्ट चीज़ आपको ट्राइबल आर्ट का बेसिक अकाउंट देना है इंडिया में। दूसरा आपको बताना है कि वर्ली पेंटिंग और गोंड पेंटिंग कैसे रिफ्लेक्ट करते हैं क्रिएटिव एनर्जीज। तीसरा आपको बताना है कि how it act as under current to craftsmanship, ये, और लास्टली आपको कंक्लूजन देना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। तो मैंने एक पहले बेसिक इंट्रोडक्शन देने की कोशिश की है। India has always been known for its strong art, handicraft and traditional culture. Basically मैंने ट्राइबल आर्ट और इंडिया को जोड़ने की कोशिश की है यहाँ पे। इसके बाद देखिए, tribal art form show high degree of artistic skills and craftsmanship and are tied inextricably to all aspect of human life, that is festival, weddings, dance etcetera, ठीक है। तो मैंने यहाँ जो इंट्रोडक्शन दिया है उस इंट्रोडक्शन मैंने पहले पार्ट को ट्राइबल आर्ट इन इंडिया इस चीज़ को डिफाइन करने की कोशिश की है और ट्राइबल आर्ट को इंडिया से प्लस ट्राइबल आर्ट जो different aspect of human life में कैसे इन्वॉल्व हैं उसको बताने की कोशिश की है, ठीक है। इसके बाद जो सेकंड पार्ट था कि दे रिफ्लेक्ट क्रिएटिव एनर्जीज, तो यहीं से इसका कंटिन्यूएशन मैंने कर दिया है। They reflect the creative energies of rural areas and it can be seen from the example of Warli painting and Gond painting. साथ में मैंने जोड़ दिया है क्योंकि यहाँ पे बोला था with reference to Warli and Gond painting. तो अगर आप ऐसे लिखोगे तो क्या होता है, कंटिन्यूएशन हो जाता है, एक अच्छा फ्लो मिलता है आंसर को। इसके बाद मैंने यहाँ वर्ली पेंटिंग के बारे में बताया है, बेसिक चीज़ें कि वर्ली पेंटिंग जो है वो महाराष्ट्र में स्टार्ट हुई है, महाराष्ट्र में प्रैक्टिस की जाती है बाई वर्ली ट्राइब।
इसके बाद बताया है मैंने कि जो वर्ली पेंटिंग है वो प्री हिस्टोरिक केव पेंटिंग को रिजेंबल करती है और इसमें क्या दिखाया जाता है तो ट्राइब्स की डेली लाइफ्स और सोशल इवेंट, चाहे मैरिज हो गया, बर्थ एनिवर्सरी हो गया, इन सब चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है थ्रू पेंटिंग। इसके बाद जो मैंने वर्ली पेंटिंग है थोड़ा उसको डिफाइन करने की कोशिश की है कि वो कैसे बनाया जाता है। तो उसमें ज्योमेट्रिकल पैटर्न होते हैं और उस पेंटिंग में ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स को डिपिक्ट किया जाता है, जैसे अलग अलग एक्टिविटी, सोशल एक्टिविटीज़ हो गया, चाहे हंटिंग का हो गया, डांसिंग हो गया, हार्वेस्टिंग हो गया, इन सब चीज़ों के थ्रू ये दिखाया जाता है कि ह्यूमन और नेचर कैसे इंटरलिंक्ड हैं। इसके बाद मैंने एक सिंपल सा डायग्राम बनाने की कोशिश की है यहाँ पे, क्योंकि मैंने यहाँ बोला था कि ये ज्योमेट्रिक पैटर्न को शो करता है। तो इस डायग्राम के थ्रू मैंने यही चीज़ दिखाया है कि जैसा आप देख सकते हो ट्रायंगल है, ये सर्कल है, तो ये ज्योमेट्रिक पैटर्न है। और यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि मैंने रैंडमली ऐसे डायग्राम नहीं बना दिया है, मैंने डायग्राम को बनाया है, उसको एक बॉक्स में डाला है और मैंने यहाँ फिगर नंबर लिखा है, फिगर वन वर्ली पेंटिंग। आपको ये देखने में बहुत छोटा लग रहा होगा कि सिंपल सा लिख दिया है, बट ट्रस्ट मी काफ़ी फ़ायदा करता है एग्जाम में अपने आंसर को एक अच्छा लुक देने के लिए। और अगर एग्जामिनर आप जो ये इलस्ट्रेशन दिए हैं, चाहे फिगर को बॉक्स में बनाए हैं, फिगर नंबर लिखे हैं, इस वजह से अगर आपको सिर्फ आधा नंबर एक्स्ट्रा दे देगा तो आप ये जान जाइए कि 20 क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन में आधा नंबर मतलब आधा इंटू ट्वेंटी, मतलब आपको 10 नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा पूरे पेपर में। तो इसीलिए ये सब चीज़ें जो है ना, वो आप पहले प्रैक्टिस करोगे तब आप एग्जाम में जाके इसको रेप्लिकेट कर पाओगे। अगर आप ये सोचोगे कि डायरेक्ट एग्जाम में जाके मैं कर दूंगा तो वहाँ पे याद नहीं आता है। और इसके बाद मैंने गोंड पेंटिंग के बारे में लिखा है और यहाँ ये देखिए आप, इसको भी मैंने बॉक्स में बनाया है ताकि प्रेजेंटेबल हो, ये एग्जामिनर इसको देख पाए कि इसने डिफरेंट पार्ट को अच्छे से एड्रेस किया है। और बाकी जो आपको इंपॉर्टेंट लगे उसको भी आप अंडरलाइन कर सकते हो। यहाँ भी मैंने बेसिक चीज़ें बता दी हैं कि गोंड पेंटिंग आपका सेंट्रल इंडिया में प्रैक्टिस होता है, एग्जाम्पल मध्य प्रदेश हो गया बाई गोंडी ट्राइब। और ये पेंटिंग के थ्रू सेलिब्रेट करते हैं relation between human and nature. साथ ही मैंने ये बता दिया है कि वो पेंटिंग में क्या बनाते हैं, बर्ड्स, एनिमल, ट्रीज, और फाइनली वो नेचुरल डाई यूज़ करते हैं अपना पेंटिंग बनाने के लिए। ठीक, यहाँ मैंने गोंड पेंटिंग और वर्ली पेंटिंग दोनों को अच्छे से डिस्क्राइब कर दिया है और साथ ही जो क्वेश्चन ने पूछा था कि कैसे वो क्रिएटिव एनर्जी को रिफ्लेक्ट करते हैं वो भी मैंने बता दिया है। अपने पेंटिंग के थ्रू रूरल एरिया में जो डिफरेंट चीज़ें होती हैं उसको कैसे डिपिक्ट करते हैं। इसके बाद फाइनली यहाँ पे कंक्लूजन लिखना है। देखिए इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन, आपका ये तीन चीज़ हो गया, इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन। ये तीनों चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। बहुत लोग कहेंगे कि नहीं लिखना होता है, बहुत लोग कहते हैं कि टाइम नहीं मिलता है, बट दो या तीन लाइन का लिखिए लिखिए, क्योंकि क्या होता है जो इंट्रोडक्शन होता है वो आपके आंसर को खोलता है और वही कंक्लूजन आपके आंसर को बंद करता है। तो एक प्रॉपर कंक्लूजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कुछ भी ना लिख सके तो सिंपली दो लाइन लिख दीजिए, क्योंकि अगर आप कंक्लूजन नहीं लिखते हैं तो आंसर आपका बहुत एब्रप्टली खत्म हो जाता है। अभी मैं आगे एग्जाम्पल देके दिखाऊंगा आपको कि जब मैंने कंक्लूजन नहीं लिखा था क्वेश्चन में तो ऐसा ही लग रहा था कि अचानक से क्वेश्चन खत्म हो गया मिड वे में ही।
और साथ ही अगर आप कंक्लूजन लिखिए तो उसमें थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक आइडिया देने की कोशिश करिए। कोई गवर्नमेंट के मेजर हैं जो क्वेश्चन में ना पूछे हों और अगर आप अलग से नहीं लिख सकते हैं तो उसको भी लिखने की कोशिश करिए। जैसे यहाँ पे आप कंक्लूजन देखेंगे मेरा, तो मैंने लिखा है tribal art and painting hold potential for upliftment of tribal people and livelihood sources. तो यहाँ पे मैंने ट्राइबल आर्ट और पेंटिंग को जो ट्राइब की लाइफ है उससे रिलेट करने की कोशिश की है और ये बताया है ट्राइबल आर्ट जो है वो ट्राइबल्स के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और उनको गरीबी से निकालने में काफ़ी हेल्प करेगा। इसी तरह देखिए, various government institutions like TRIFED should market it to tribal integration with mainstream along with conservation of tribal art form. तो लास्ट में मैंने एक फ्यूचरिस्टिक कंक्लूजन देने की कोशिश की है कि जो ट्राइफेड है उसको ट्राइब का जो आर्ट है, ट्राइब के जो पेंटिंग है उसको कमर्शलाइज करना चाहिए, उसको मार्केट करना चाहिए। इससे ये होगा कि ट्राइब हैं उनको मेन स्ट्रीम में आने का मौका मिलेगा, साथ ही जो उनके ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है उसी कंजर्वेशन में भी हेल्प करेगा। तो ऐसे कंक्लूजन लिखेंगे आप तो आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। चलिए इसके बाद एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। ये सेकंड क्वेश्चन है, though it has it achievement, ये Modern History का आपका क्वेश्चन है, ठीक है। Though it had its achievement, the exclusion of Indian from the system was a key feature of judicial reform introduced by Cornwallis. Analyze. यहाँ पे आपको एनालाइज करने के लिए बोला है, ठीक है। ये सिंपल सा आपको स्टेटमेंट लग रहा होगा, बट इसमें दो तीन पार्ट है जो आपको डिस्कस करने हैं, जो आपको एड्रेस करने हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको कॉर्नवालिस कोड के बारे में लिखना होगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये टर्म मिस कर दोगे ना तो आपका हंड्रेड परसेंट है कि एक दो मार्क्स तो यहीं से चला जाएगा। तो आपको यहाँ पे कॉर्नवालिस कोड के बारे में लिखना है, उसके जो की फीचर्स हैं उसके बारे में लिखना है। फीचर्स के बाद आपको अचीवमेंट लिखना है, जो कि यहाँ पे लिखा है though it had its achievement, तो आपको अचीवमेंट को भी मेंशन करना है। और लास्टली आपको ये मेंशन करना है कि इंडियंस को जुडिशरी से क्यों एक्सक्लूड किया गया, क्या रीजंस थे कि ब्रिटिशर्स जो थे वो नहीं चाहते थे कि इंडियन जो है वो जुडिशरी में आए। तो आपको ये तीन चार चीज़ें यहाँ पे एड्रेस करनी है। तो पहले आपको क्या लिखना है, फीचर्स लिखने हैं, अ, जुडिशियल रिफॉर्म के। दूसरा आपको या तो मेरिट लिखना है या तो अचीवमेंट्स लिखना है, और तीसरा लिखना है कि रीजंस क्या क्या है इंडियंस को एक्सक्लूड करने का, और लास्टली आपको एक कंक्लूजन लिखना है, ठीक है। देखिए आपका हिस्ट्री का आंसर है तो इसमें कोई आप फ्यूचरिस्टिक कंक्लूजन या फिर गवर्नमेंट की स्कीम नहीं इंक्लूड कर सकते हो, तो उस तरह से आपको कंक्लूजन को भी मॉडिफाई करना पड़ेगा डिपेंडिंग अपॉन, डिपेंडिंग अपॉन किस टॉपिक से ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को मैंने कैसे एड्रेस किया है। तो सबसे पहले मैंने कॉर्नवालिस के बारे में सिंपल सा एक फैक्ट लिख दिया है कि वो गवर्नर जनरल अपॉइंट हुए थे 1785 के दौरान और उन्होंने कॉर्नवालिस कोड के नाम से मेजर रिफॉर्म लाया था। इसके बाद मैंने जुडिशियल रिफॉर्म के बारे में कुछ लाइनें लिख दी हैं, जैसा आप देख सकते हैं कि the judicial reform brought about by him include reform in both civil and criminal justice system. He reorganised judiciary and made it more accessible though it had some flaws and was not inclusive. तो जो आपका ये क्वेश्चन था, मैंने इस पार्ट को यहाँ से इंटरलिंक कर दिया है। मैंने यहाँ ये बता दिया है कि कुछ अचीवमेंट थे उसके, बट कुछ फ्लॉज भी थे, इसीलिए वो इंक्लूसिव नहीं था। इंक्लूसिव क्यों नहीं था? क्योंकि इंडियंस को एक्सक्लूड किया गया था। तो इस तरह चीज़ों को आप इंटरलिंक करोगे, आपका एक अच्छा फ्लो बना रहेगा आंसर में, ठीक है। अब बाकी जो जुडिशियल रिफॉर्म के फीचर्स हैं, मैंने एक फ्लो चार्ट कही या फिर डायग्राम कही उसके थ्रू बता दिया है। आप पॉइंट वाइज भी लिख सकते हो, बट थोड़ा मोनोटोनस हो जाता है, तो मैंने एक अलग तरीके से बताने की कोशिश की है यहाँ पे। इसके बाद मेरिट ऑफ जुडिशियल सिस्टम, तो इसको भी मैंने बॉक्स में लिखा है। इसके बाद मैंने कुछ मेरिट्स बताए हैं, एक दो तीन चार मेरिट बताए हैं। और फाइनली जो थर्ड पार्ट था कि कुछ मेरिट तो हैं बट एक्सक्लूड किया गया था इंडियंस को, तो वो उसका डिमेरिट था, वो उसका ड्रॉबैक था। इसके बाद मैंने यहाँ बताया क्यों एक्सक्लूड किया गया था, क्या क्या रीजंस थे, तो मैंने यहाँ पे तीन रीजंस देने की कोशिश की है। और आप इसी तरह तीन चार रीजन दोगे, क्योंकि ये क्वेश्चन जो था वो दस मार्क्स का है, ठीक है, आ, ये दस मार्क्स का है, डेढ़ सौ वर्ड लिखना है इसमें, तो बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं लिख सकते हो क्योंकि आपको दो तीन पार्ट एड्रेस करने होते हैं। तीन चार पॉइंट, तीन चार पॉइंट आप हर पार्ट में लिखेंगे। इसके बाद मैंने कंक्लूजन दिया यहाँ पे, बेसिकली बता दिया है कि कॉर्नवालिस जुडिशियल सिस्टम जो था वो, वो इंडिया में एक ऑर्गेनाइज्ड जस्टिस सिस्टम लाए थे, बट कुछ स्टेप साथ में लिए गए थे जिसकी वजह से जो इंडियंस थे उनको एक्सक्लूड किया गया था। और इससे जो ब्रिटिश की पॉलिसी है, ब्रिटिश का जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है वो रीइंफोर्स होता है। जैसे व्हाइट्स मैन बर्डन हो गए, और जो अंग्रेज थे इंडियन को सब्जुगेट करते थे और रेशियल सुप्रीमेसी अपना स्टेब्लिश करते थे। तो फाइनली आपको कंक्लूजन भी इसी हिसाब से लिखना है। आप क्या कर सकते हो कंक्लूड करते वक्त कि देखिए ब्रिटिशर्स की बात हो रही है, चाहे कितना भी अच्छा हो, लेकिन आपको कंक्लूजन यही देना होगा कि वो जो भी कुछ किए वो अपने फायदे के लिए किए, इंडियंस के फायदे के लिए बिल्कुल नहीं किए। तो ये चीज़ आप कंक्लूजन में डाल सकते हो। चलिए मैंने आपको यहाँ दिखा दिया दो ऐसे क्वेश्चन जिसमें मुझे अच्छे मार्क्स मिले थे। अब हम एक ऐसे क्वेश्चन का एग्जांपल लेते हैं जहां मुझे थोड़ा सा कम मार्क्स मिला है। जैसे आप क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हो, state the factor that enhance the risk for initiation और continuation of abuse of drug by the youth, what measure can be taken to address this issue. बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, बहुत सिंपल भी क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ देखिए मैंने क्या किया है, बेसिकली ड्रग एब्यूज के बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया है और कुछ डेटा दिए हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हो, drug abuse has become major epidemic endangering the life of different section of society, specially the youth of India. As per home ministry data, more than two crore youth admitted to substance abuse. तो यहाँ मैंने एक छोटा डेटा दिया है, प्लस जो ड्रग अब्यूज का मेनेंस है उसके बारे में थोड़ा सा हिंट देने की कोशिश की है। इसके बाद मैंने एक डायग्राम बनाया है बताने के लिए कि इंडिया में कहाँ कहाँ पे ड्रग अब्यूज होते हैं और क्या क्या रीजंस है। जैसे यहाँ पे गोल्डन क्रेसेंट के बारे में दिखाया है, यहाँ पे गोल्डन ट्रायंगल के बारे में बताया है, बाकी पंजाब हरियाणा हो गया, दिल्ली सिक्किम ये नॉर्थ ईस्ट का रीजन हो गया, ये बॉम्बे गोवा का कोस्टल एरिया हो गया, ये पौंडीचेरी चेन्नई का रीजन हो गया। तो ये जो एरिया है वो ड्रग अब्यूज रीजन है। यहाँ भी आप देखोगे तो मैंने बॉक्स में चीजों को बनाया है और फिगर नंबर लिखा है। तो ये प्रैक्टिस आप करते रहोगे तो अच्छा रहेगा, आपको फाइनली पता भी रहेगा कि आप पेपर में कितने फिगर बनाए हो टोटल, ठीक है। इसके बाद आप फैक्टर्स क्या क्या रिस्पॉन्सिबल हैं आप वो लिखोगे। तो एक तरीका ये हो सकता है कि आप फैक्टर्स जो है वो डायरेक्टली लिख दो one two three four, but उससे अच्छा ये तरीका है कि डिफरेंट फैक्टर्स को आप डिफरेंट सब हेडिंग में डाल दो। जैसे मैंने पहले लिखा है सोशियो कल्चरल फैक्टर्स, दूसरा जियोग्राफिकल फैक्टर्स, तीसरा इकोनॉमिक फैक्टर्स और चौथा आपका एडमिनिस्ट्रेटिव फैक्टर्स। यहाँ मैंने जो जियोग्राफिकल फैक्टर्स लिखा है, आप चाहते तो जो ये डायग्राम है इंडिया का, ये मैप है, उसको आप यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। और मैप के बारे में एक बात बताता हूँ, मैंने मैप बहुत बड़ा बना दिया है। आपको मैप बनाना है तो कम से कम इतने बॉक्स में बनाइए, क्योंकि इस मैप को बनाने की वजह से ही मेरा जो स्पेस था वो कम हो गया था और मैं कंक्लूजन और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उसको नहीं लिख पाया था, जिसकी वजह से मुझे यहाँ पे कम मार्क्स मिले हैं, ठीक है। तो उसको मैं अभी आपको दिखाऊंगा।
और देखिए जैसे यहाँ पे इकोनॉमिक फैक्टर्स है, तो मैंने यहाँ पे एक छोटा सा विशियस साइकिल बनाने की कोशिश की है कि पुअर इकोनॉमिक बैकग्राउंड रहेगा तो फिर डिस्ट्रेस होगा। इससे क्या होता है कि लोग ड्रग लेते हैं, वो जो प्रॉब्लम होती है, जो टेंशन होती है, उसको मिटिगेट करने के लिए, और ड्रग लेते हैं तो उसके वापस वो पुअर इकोनॉमिक बैकग्राउंड में चले जाते हैं। तो इस तरह भी आप एक साइकिल बना के दिखा सकते हो कि ड्रग मीनेंस से क्या प्रॉब्लम होती है। इसके बाद जो इम्प्लीकेशंस है, क्या क्या प्रॉब्लम है ड्रग अब्यूज़ की, वो मैंने बताए हैं। नार्को टेररिज्म हो गया, हेल्थ इंपैक्ट जैसे एड्स होते हैं, सेम सीरिंज यूज होता है तो डेमोग्राफिक डिविडेंड का लॉस होता है, डोमेस्टिक वायलेंस, सुसाइड। ये पूछा नहीं था आपको, बट ये क्वेश्चन से रिलेटेड है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसके बाद मैंने मेजर्स बताए हैं, तो एक तरीका है कि आप सिंपली मेजर लिख दो कि ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, और एक तरीका ये है कि मेजर्स को अलग-अलग सब हेडिंग में लिखो। तो जैसे मैंने बताया कि सप्लाई रिडक्शन पहले लेना है हमको मेजर, और दूसरा लिखा है कि डिमांड रिडक्शन, ये दो मेजर हैं और इसके अंदर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख दिए हैं। यहाँ पे मेरा कंक्लूजन मिसिंग हो रहा है, इसीलिए मुझे यहाँ पे 4.5 मार्क्स मिला है। इसीलिए जब आप आंसर लिखिए तो ये देख के लिखिए कि आपको कितना वर्ड लिमिट है, कितने पेजेस हैं और आपको आंसर को कैसे स्ट्रक्चर करना है। मैंने अगर ये डायग्राम थोड़ा छोटा बनाया होता तो मेरे पास स्पेस होता, और गवर्नमेंट की काफ़ी इनिशिएटिव्स भी हैं जो गवर्नमेंट ड्रग अब्यूज़ के लिए ले रही है, उसको भी मैं यहाँ मेंशन नहीं किया हूँ, तो उसको भी मेंशन कर सकता था, but due to lack of space मैं यहाँ पे मेंशन नहीं कर पाया हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ आपको बताया है कि आप एक अच्छा आंसर कैसे लिख सकते हो, प्लस और आंसर को आपको कैसे तोड़ना है। तो मुझे लगता है कि आपको काफ़ी मदद मिली होगी इस वीडियो से, और इस वीडियो का pdf मैं अपने Telegram CHANNEL पर डाल दूंगा, आप वहां से ये pdf डाउनलोड कर लीजिए और बाद में आप एनालाइज कर सकते हो कि आपको कैसे आंसर लिखना है। साथ ही मैं आपको एक एक्सरसाइज देना चाहता हूं। मैं आपको ये क्वेश्चन दे रहा हूं, इस क्वेश्चन को देखिए, जो जो सीरियस एस्पिरेंट हैं, जो चाहते हैं कि उनका फायदा हो, उनको लगता है कि उनको प्रैक्टिस करने की जरूरत है, तो इस क्वेश्चन का वो आंसर करेंगे। आपका क्वेश्चन है कि Indian constitution display multiple feature adopted from the practices around the world, explain how did the government of India act 1935 influence the constitution of independent India. तो ये 250 वर्ड का क्वेश्चन है, 15 मार्क्स का क्वेश्चन है ये, ठीक है। इस क्वेश्चन का आप आंसर लिखिएगा, मैं इस क्वेश्चन का आंसर लिख के अपने Telegram CHANNEL पे अपलोड कर दूंगा एज अ सैंपल आंसर, वो मैं खुद लिखूंगा। आप अपने क्वेश्चन के आंसर को जो मैंने आंसर लिखा है उससे आप टैली करने की कोशिश करिएगा और आप ये देख सकते हैं कि आपके क्वेश्चन में क्या-क्या चीज़ें मिस हो रही हैं और कैसे आपको एक अच्छा स्ट्रक्चर बनाना है। तो I hope आप इस प्रैक्टिस को करोगे और काफ़ी फायदा होगा देखिए आपको इससे। जो सीरियस लोग हैं प्लीज़ इस चीज़ को करिएगा। धन्यवाद।